राम राम भाई सभी भाइयों को। आपको पता है कि बहुत सारे लोग यूएस का वीज़ा अप्लाई करते हैं, कुछ लोगों को मिलता है और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको वीज़ा नहीं मिलता है। तो आज मैं वही बात करने वाला हूं कि वीज़ा रिजेक्ट क्यों होता है यूएस का visa, specially B one B two जो टूरिस्ट वीज़ा, विजिटर वीज़ा है, वो रिजेक्ट क्यों होता है, उसके बारे में बात करने वाला हूं आज मैं। एक रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ है, मतलब एक मेरे रिलेटिव ही समझ लीजिए, उनको किसी एजेंट ने बोला है कि मैं आपको 30 लाख 40 लाख में वीज़ा दिलवा दूंगा और जेन्युइन वीज़ा बिल्कुल जो एम्बेसी से आपको मिलेगा, और आपको मैं जो यूएस में किसी कंपनी का आपको एक इनविटेशन लेटर मंगवा दूंगा और सारे डॉक्यूमेंट उसने बनवा दिए वहाँ पे कि भैया इस कंपनी में काम करता है, इस लेवल पे है। तो उसी एग्जाम्पल को बेस बना के मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि वीज़ा रिजेक्ट क्यों होते हैं यूएस के, स्पेशली यूएस के। तो सबसे पहली बात तो यह है कि भी आपको मैंने पहले ही बताया, यूएस का जो वीज़ा है वो फेस वैल्यू पे मिलता है। आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा, आपको फेस टू फेस उनके सामने प्रेजेंट होकर इंटरव्यू देना पड़ेगा और जो जो क्वेश्चन वो पूछेंगे उसका आपको जवाब देना पड़ेगा। ऑब्वियसली आपको जवाब ईमानदारी से देना है और कॉन्फिडेंटली देना है। अब क्वेश्चन ये आता है कि आप झूठ भी बोल सकते हैं, लोग, कुछ लोग ये बोलते हैं कि भैया उनको क्या पता चलेगा जब डॉक्यूमेंट वेरीफाई उनको करने नहीं ना उनके पास टाइम है, तो कैसे पता लगेगा कि आप सच बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। तो मैंने पहले ही बताया था कि भैया ये यूएस एम्बेसी के ऑफिसर्स हैं, एक मिनट में आपको पकड़ लेंगे कि आप झूठ बोल रहे हो। तो मैं अभी समझाता हूँ, जो रिसेंटली एक केस हुआ है, उस लड़के की उम्र है बाईस साल, बाईस तेईस साल, इससे ज़्यादा नहीं है। और एजेंट ने बोला कि भैया मैंने आपकी प्रोफाइल बना दी है, आप एक कंपनी में, इस कंपनी में बला बला कंपनी है, कोई X Y Z company, company का नाम नहीं लूंगा, आ, उस कंपनी में उसको मैनेजर, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर बना दिया, बहुत हाई लेवल की प्रोफाइल, वो भी सीनियर बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर। और वो कंपनी का जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलोर में। उस कंपनी के ऑब्वियसली मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ सारे डॉक्यूमेंट फेक हैं, बिकॉज वो 22 साल की उम्र में सीनियर मैनेजर कैसे बनेगा लड़का। 22 साल की उम्र में तो इंडिया में पढ़ाई पूरी करते हैं, अगर मास्टर डिग्री कोई कर रहा है तो 22 साल 23 साल तो उसको वैसे ही लगेंगे। और कॉलेज से इमीडिएट इतने लेवल पे वो जाएगा नहीं अनटिल अनलेस वो अगर वो टॉप क्लास के कॉलेज से अगर नहीं पढ़ा हुआ है तो इस लेवल पे डायरेक्ट नहीं जा सकता। तो क्वेश्चन ये आता है कि भैया एजेंट किस तरीके से बेवकूफ़ बना रहे हैं। एजेंट ने उसको बोला कि मैं आपको इस कंपनी में आपको सीनियर बिजनेस डेवलपमेंट बना देता हूं, आपकी तीन महीने की सैलरी स्लिप मेरे पास है, छह महीने के अकाउंट स्टेटमेंट मैंने बनवा दी है, और आपका यूएसए शिकागो की कंपनी है जहां से आपका इनविटेशन आया है। आपको यही बोलना है। उसको क्वेश्चन भी बता दिए कि आपको क्या क्या क्वेश्चन है, जो एजेंट ने उसको बोला है कि ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे कि आप क्यों जाना चाहते हैं अमेरिका, आप कहाँ पे जाना चाहते हैं, और आप क्या करते हैं, यही क्वेश्चन पूछे गए। अब इसको, इन सभी क्वेश्चंस का उसने लड़के को प्रिपेयर कर रखा था एजेंट ने कि यही बोलना आपको। अब बात यह आती है भैया, जब ऑफिसर ने और क्वेश्चन भी यही पूछे गए, सच बात तो ये है कि आप क्या करते हैं। अब उस 22 साल के लड़के ने ये बोला कि मैं काम, मैं करता हूँ जी, I am working as I am, उसने सारा इंटरव्यू उसका इंग्लिश में था और मैंने भी उससे बात की थी वीजा से पहले। मैंने उसको बोला था कि भैया खतरा है, बहुत बड़ा खतरा है, मेरे को नहीं लगता आपका वीजा आएगा, बट आप ट्राई कर सकते हो। तो उससे पूछा गया कि आप क्या करते हो, उसने बोला I am working as senior business development manager in this company. Okay, तो उसने, उसने बोला, ऑफिसर ने नेक्स्ट क्वेश्चन उससे पूछा, please explain your job profile in detail. यहीं पे पकड़ा गया वो, यहीं पे पकड़ा गया। जब उसको नाम तो उसने रटवा दिया एजेंट ने कि भी आपको सीनियर बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर बोलना है, लेकिन इसमें काम क्या है, आपकी क्या कंपनी है, उसके अंदर आपकी जॉब प्रोफाइल क्या है, उसको एक्सप्लेन करना जरूरी है। आपको इमीडिएट पकड़ा गया क्योंकि उसको याद करवा रखा था, एक्चुअल में तो काम नहीं कर रहा वो। आप कहीं काम करते हैं, मान लो किसी बैंक में काम करते हैं, आप लोन ऑफिसर हैं, आप बोल सकते हैं कि I am working as a loan officer and I am looking after housing loan, auto loan and other retail loans like gold loan और प्रॉपर्टी लोन्स। और अगर आप बिजनेस लोन देख सकते हैं तो आप देखते हैं तो आप बोल देंगे I am looking after business loan, SME loan and other overdraft and cash credit limits, जो बिजनेस लोन होते हैं बड़े बड़े। तो उस प्रोफाइल के बारे में जैसे डिटेल में गया ऑफिसर तो तुरंत फंसा गया वो लड़का। उसने पूछा कि क्या करते हो, डिटेल में बताओ। उसने फिर वही स्टेटमेंट रिपीट कर दिया, I am working as senior manager, senior business development manager in this company. बस उससे ज्यादा उस लड़के को कुछ पता ही नहीं था। उसके बाद बोला उसने आप क्या, कहाँ जाना चाहते हो अमेरिका में? उसने बोला कि मैं शिकागो जाऊंगा और and I am going to Chicago in this company for this purpose, मेरे पास invitation letter, I have my invitation letter. उसको दिखाने की कोशिश कर रहा उसको, उन्होंने नहीं मांगा उससे, I don't need to see your invitation letter. उसने पूछा क्या आपने कहीं विजिट किया है? उसने बोला no, I never visit any other. तीन चार क्वेश्चन इससे पूछे गए। उसके बाद इसको बोला गया कि आप अपना पासपोर्ट ले लीजिए and good luck for next time, बस इतना बोला गया। उसके बाद वो लड़का बाहर आ गया, बस। तो कुल मिला के मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ अभी क्या पूरा का पूरा जो एजेंडा था उस बच्चे का, 22 साल का लड़का, वो पूरा का पूरा झूठ उसके दिमाग में बिठा दिया, एक भी चीज सच नहीं। सच्चाई सिर्फ ये थी कि भैया उसने ट्रैवल हिस्ट्री कहीं से, ट्रैवल हिस्ट्री उसकी, उसने किसी भी कंट्री विजिट नहीं किया था, उसने बोला मैंने नहीं किया विजिट। तो आप ये सोचिए, एजेंट को 30 लाख रुपए देने के लिए अपना किस्मत आजमा के आप एजेंट को 30 लाख रुपए इस चीज के देंगे आप, जो सारी की सारी चीजें आपके दिमाग में झूठ बोल रहा हो, झूठ चीजें डाल रहा है और आपको आपका रिकॉर्ड खराब करवा रहा है। यूएस से आपका रिजेक्शन आ गया, आज आपने, आपने D S one sixty fill किया, उसने वही भरा हुआ था कि मैं इस कंपनी में आप इस कंपनी में इसने काम किया हुआ है, senior, senior business development manager, उस कंपनी का रिकॉर्ड आपने डाल दिया, इतनी तनख्वाह, सारी की सारी चीज आपकी फेक है। तो जब आप 6-7 महीने के बाद आप ट्राई करेंगे वीज़ा तो आपका जो रिकॉर्ड है उसमें अपडेटेड है वो कि आप इस कंपनी में काम कर रहे हैं। आप फिर एजेंट आपको बोल देगा नहीं दूसरे तरीके से करते हैं आप ट्राई, फिर आपकी प्रोफाइल चेंज कर देगा वो। तो भैया मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं सबको कि आपको अपना खुद की प्रोफाइल डेवलप करनी जो आपका जेन्युइन बिजनेस है। आप कहीं नौकरी नहीं करते, आप छोटी मोटी छोटी मोटी कुछ नहीं होती इस दुनिया में, जैसी भी आप नौकरी कर रहे हैं, आप चालीस हजार लेते हैं या एक लाख लेते हैं, आपके डॉक्यूमेंट सारे जेन्युइन होने चाहिए। आप सैलरी के साथ कोई और बिजनेस है वो भी आप बिजनेस उसमें डाल सकते हैं, अदर इनकम में डाल सकते हैं। और क्वेश्चन रहा कि अगर आप कहीं भी नौकरी नहीं करते लेकिन आपका बिजनेस है, तो आपको बिजनेस ऐसा एक्सप्लेन करना है, जैसे आप डेयरी फार्म है तो आप बोल सकते हैं कि I am having my own business of dairy farming and I have ten buffaloes, I have twenty cows. So this is how you can explain कि मेरे पास दस भैंसे हैं, पंद्रह पंद्रह भैंसे हैं या बीस काउ हैं, तो मेरे जो मंथली इनकम है मेरी एक लाख से ऊपर है, और वही इनकम आपने एक लाख के हिसाब से बारह महीने में बारह लाख रुपए के आपने दिखा दी आईटीआर में। तो सारी की सारी चीजें जस्टिफाइबल होनी चाहिए। सबसे मेन चीज ये है कि जो प्रोफाइल आप दिखाएंगे, आपको ऐसी प्रोफाइल होनी चाहिए आपकी, आप एक्सप्लेन कर सके, समझा सके, और तभी आपके मुंह पे कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस आएगा तो आपकी फेस वैल्यू बढ़ेगी, और फेस वैल्यू बढ़ेगी तो आपको वीजा मिलेगा। और एक और चीज, अगर आपकी प्रोफाइल आपको लगता है कि हल्की प्रोफाइल है, तो आपको अपने जो ट्रैवल हिस्ट्री है उस पर जोर देने की बहुत ज़्यादा जरूरत है। इस बच्चे के पास एक भी कंट्री की ट्रैवल हिस्ट्री नहीं थी, सीधा यूएस का ट्राई कर रहा और सारी की सारी जो प्रोफाइल फेक थी। आप ये सोचो अगर ऐसे ही वीजे मिलने लग गए तो भैया सब इंडियंस को सबको वीजा मिल जाएगा। ऐसे कहीं से भी किसी का भी मैं काम कर, मैं एक हजार रुपये कमाता हूँ, दस हजार रुपये कमाता हूँ मंथली, मैं बनवा लूंगा सैलरी स्लिप एक लाख रुपए की, मैं खुद बना देता हूँ किसी की भी, क्या दिक्कत है आपको? लैपटॉप खोलना, लैपटॉप वर्ड में किसी का भी पेस्ट कर दो कंपनी का नाम, कलर चेंज कर दो, उसके अंदर डाल दो उसकी सैलरी इतनी, ग्रोस सैलरी इतनी, इतना डिडक्शन कर करके नेट सैलरी इतनी आ गई, अकाउंट नंबर डाल दो किसी बैंक का। तो ये जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं सारे फेक बना रखे हैं, तो आप डरोगे, आपको इंटरव्यू में जाने में डर लगेगा और एक सेकंड के अंदर आपको पकड़ लेगा वो। तो ऐसा काम बिल्कुल भी नहीं करना भैया। रिजेक्शन के यही रीजन होते हैं, आप सारे डॉक्यूमेंट फेक लगा रहे हो, आप झूठ बोल रहे हो। और एक चीज दिमाग में बिठा लो, आपकी इनकम चालीस हजार है या, या फिर दो लाख है, जरूरी नहीं कि आपको दो लाख वाले को हंड्रेड परसेंट वीजा मिलेगा या फिर चालीस हजार वाले को वीजा नहीं मिलेगा। अगर आपकी इनकम कम है तो आपको ट्रैवल हिस्ट्री पे जोर देना पड़ेगा। रिजेक्शन होने के सबसे बड़े रीजन ये है कि आपकी प्रोफाइल अच्छी नहीं है या फिर आप उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते। दूसरा रिजेक्शन रीजन सबसे बड़ा यह है कि आपकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है। आप यूएसए इतना एक्सपेंसिव कंट्री, आप सीधा यूएसए आएंगे तो उनको डाउट होगा। अगर आप कहीं किसी और कंट्री घूमने नहीं गए हैं तो कम चांस है कि आपको दिक्कत आएगी। या तो गवर्नमेंट जॉब हो तो फिर ट्रैवल हिस्ट्री मैटर नहीं करती।
तो आप सीधा ट्राई कर सकते हैं यूएसए का। लेकिन अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब नहीं है तो प्राइवेट जॉब में अगर आपकी एक लाख से ऊपर सैलरी है तो एक या दो कंट्री बहुत है। अगर एक लाख से कम है, सत्तर अस्सी हजार तनख्वाह, तो दो कंट्री आपको विजिट करने चाहिए। अगर आपकी चालीस हजार की इनकम है तो आपको मिनिमम थ्री कंट्रीज विजिट करने हैं। और जो तीसरा चौथा जो सबसे मेन रीजन होता है, तीसरा रीजन वो ये है आपका डी एस वन सिक्सटी। अब आप ये देखो इस बच्चे का डी एस वन सिक्सटी में क्या भर रखा था एजेंट ने, कुछ नहीं पता, इसको पता ही नहीं है कि क्या कब भर रखा है और वो बोल क्या रहा है। तो ट्रैवल हिस्ट्री, आपकी प्रोफाइल और आपकी, आपका डी एस वन सिक्सटी जो आपने डी एस वन सिक्सटी में भरा है वही आपसे पूछा जाएगा। यही रीजन है, इसके अलावा कुछ नहीं है। आपके इनकम डॉक्यूमेंट सारे जेन्युइन होने चाहिए, जो आपने उसमें इनकम दिखाई है डी एस वन सिक्सटी में वही आपके I T R में होनी चाहिए। बट बात यह है कि कोई आपकी इनकम देखेगा नहीं, लेकिन प्रोफाइल आपको बतानी है। प्रोफाइल और ट्रैवल हिस्ट्री, ये दो चीजें आपको इमीडिएट आपको ऑन the spot present करनी है। और आपका जो डाटा आपने डी एस वन सिक्सटी में फिल किया था वही आपको दिखेगा बार बार, वही आपसे पूछेंगे वो। तो यही चीजें हैं भैया, किसी दो नंबर के एजेंट के चक्कर में पड़ने का फायदा नहीं है। अगर आपको ट्राई ही करना तो खुद करो ना। मैंने आपको समझा रखा डी एस वन सिक्सटी कैसे भरना है, इंटरव्यू में क्वेश्चन कैसे, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आई आई गारंटी you, सौ परसेंट आपको गारंटी दे सकता हूं कि जो क्वेश्चन मैंने उसमें लिख के दे रखे हैं उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा आपसे। ट्रैवल हिस्ट्री आप बना लो, कैसे बनानी वो मैंने वीडियो बना रखी, दोनों तीनों जो वीडियो मैंने बना रखी है B N B one B two पे part one part two three, तीनों के तीनों पार्ट आप देखो, आपको दिक्कत ही नहीं आएगी। और किसी एजेंट के चक्कर में पड़ने की जरूरत है, सारे के सारे बहुत इजी प्रोसेस है। एजेंट सिर्फ ये बोलेगा कि ट्राई करो, उस अगर आपका वीजा लग गया तो, तो ले लेगा आपसे तीस लाख रुपए फ्री के। तो भी आपको ट्राई करना तो खुद करो ना, सही नॉलेज आप गेन करो, थोड़ा सा जोर लगाओ, ट्रैवल हिस्ट्री बनाओ, हो गया आपका काम। बस ये मैंने अचानक मेरे दिमाग में आया कि मुझे एक्सप्लेन करना चाहिए कि भैया सही चीज के लिए पैसे दो, आप किसी को देना है तो। अदरवाइज मुझे नहीं लगता यूएस में आने के लिए आपको किसी एजेंट को तीस चालीस लाख देने की जरूरत है। और ऐसा भी नहीं कि वीजे नहीं मिलते, बिल्कुल मिलते हैं भैया वीजे। दस लाख वीजे देने हैं इंडियंस को, और अभी तक छह सात लाख वीजे दिए गए हैं 2023 में। अभी भी तीन तीन चार लाख वीजे और देने हैं 2023 में, और अगले साल ये जो डाटा है बढ़ने वाला है। तो फ्यूचर में आपको वीजे मिलेंगे, ऐसा नहीं कि वीजा नहीं मिलेंगे, बिल्कुल मिलेगा आपको वीजा। ठीक है ना भैया, जो सही चीज़ है वो फॉलो करो, आपको वीजा जरूर मिलेगा। एंड जो जो भी आपके डाउट होते हैं आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालो, मैं उनका रिप्लाई करूंगा one by one. Thanks for watching this video and good luck to everybody. Thank you so much. और जिस भाई ने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। मैं इमिग्रेशन के ऊपर, बिजनेस के ऊपर और अमेरिका में जॉब्स के ऊपर एंड यहाँ का जो लाइफस्टाइल है इन सब के ऊपर वीडियो बनाता रहता हूँ। तो आपके लिए अगर यूजफुल लगता है आपको ये वीडियो यूजफुल है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को। Thank you so much for supporting it. Thank you.